नमस्कार दोस्तों, मैं प्रतीक सिंह लेकर के आया हूं आप सभी के लिए छत्तीसगढ़ जियोग्राफी के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो आपके सिर्फ cgpsc प्री के लिए नहीं बल्कि हर एक एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, जो छत्तीसगढ़ में आप देते हैं। जहाँ छत्तीसगढ़ भूगोल पूछा जाएगा वहाँ ये प्रश्न आपके काम आएंगे ही। हालांकि cgpsc प्री को लेकर के हमने डिजाइन किया है, मैं इस क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना चाहिए ताकि आप अपने खुद के लेवल को जांच सके, अपने खुद की नॉलेज को जांच सके। तो आइए चलते हैं आज की हम क्लास की ओर। इससे पहले हम टोटल पचास क्वेश्चन के सेट में थे, हम लोग लगभग आपका पच्चीस के बाद और आपका लगभग सैंतीस प्रश्न हम कर चुके थे। तो आज हम अड़तीस प्रश्न के आगे से देखना चालू करेंगे। ये cgpsc prelims test series का है, दस हजार से अधिक विद्यार्थी जुड़े हैं। आप भी जुड़ जाइए, अगर आप पीएससी देने वाले हैं प्री तो भी, और व्यापम के बैठने वाले तो भी इस टेस्ट सीरीज से जुड़ जाइएगा, क्योंकि इस टेस्ट सीरीज में हर एक एग्जाम आपका रिवीजन हो जाएगा। ऑनलाइन जुड़िएगा इस टेस्ट सीरीज से, ARJUNA CLASSES digital app में ये टेस्ट है, ऑफलाइन भी ये टेस्ट हो रही है, तो दोनों से जुड़ सकते हैं आप। कोई डाउट होने पर इस नंबर पे कॉल कर लेंगे। ये सारे प्रश्न हैं जो कि हम देख चुके थे। आज चलिए हम चलते हैं हमारे उस प्रश्न की ओर जो हमको देखना बचा है। इस एग्जाम में छत्तीसगढ़, भारतीय भूगोल, भारतीय ज्योग्राफी, भारतीय ज्योग्राफी, भारतीय भूगोल, भारतीय इतिहास, भारतीय संविधान, आपके विज्ञान, सी सेट, मैथ्स, सबका टेस्ट हो। उस टेस्ट में हर एक सब्जेक्ट का टेस्ट आपका सम्मिलित है। पूरा कैलेंडर उसका बना हुआ है, उस कैलेंडर के अनुसार पढ़ते चलिएगा। एक बार कैलेंडर आपको दिखा देते हैं, ये है कैलेंडर, देखिए। और खासकर जो ऑनलाइन लेंगे उनको बाय वन के साथ गेट वन फ्री है। तो टोटल चौवन सौ प्रश्नों का टेस्ट मिल रहा है सात सौ निन्यानवे रुपए में। पूरे छत्तीसगढ़ में इस प्राइस रेंज में इतने सारे क्वेश्चन कोई नहीं दे रहा है। और सबसे विशेष बात कि इसके हर एक क्वेश्चन वह बना रहे हैं, कौन बना रहे हैं, जो खुद इस बार पीएससी में सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं, जो अर्जुना सेलेक्ट हुए थे, जो खुद अब अधिकारी बन चुके हैं, वो इसका क्वेश्चन बना रहे हैं। तब उसका लेवल समझ सकते हैं कि जिनको इतना एग्जाम देने का अनुभव है, जो फाइनल अधिकारी बन चुके हैं, तो वो कैसा क्वेश्चन बनाएंगे जो एग्जाम में आने लायक है। इसका पूरा कैलेंडर जिसमें छत्तीसगढ़ का पूरा इतना सारा टेस्ट है, फिर भारतीय भूगोल का, भारतीय इतिहास का, संविधान का, भारतीय अर्थव्यवस्था का, विज्ञान का, सीसेट का, करंट अफेयर्स का, फिर मेगा टेस्ट है जिसमें आपके छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान, भारत सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन, सीसेट, सामान्य अध्ययन, सीसेट, इस तरीके से पूरे टेस्ट होंगे। ऑफलाइन टेस्ट का फीस है दो हजार रुपए, ऑनलाइन टेस्ट का फीस है सात सौ निन्यानवे, और ऑनलाइन वाले में सात सौ निन्यानवे में ये अट्ठाईस इन the sense अट्ठाईस सौ प्रश्नों के साथ साथ आपको और सत्ताईस सौ प्रश्न मिले, तो चौवन सौ से अधिक प्रश्न मिल रहे हैं लगभग आपको, छप्पन सौ के आसपास कुछ प्रश्न मिल रहे हैं, चौवन सौ छप्पन सौ के आसपास कुछ है, तो उतने प्रश्न मिल रहे हैं। Buy one get one free है क्योंकि ऑनलाइन टेस्ट पे, ठीक है। और टेस्ट की टाइमिंग तो आप ऑनलाइन है तो टाइम, टाइमिंग का कोई मैटर ही नहीं है। कोई डाउट हो इस नंबर पे कॉल करेंगे। ऑनलाइन टेस्ट के लिए ARJUNA CLASSES digital app से आप जुड़ेंगे। चलिए अब चलते हैं हमारे उस प्रश्न की ओर जहां से हमको आज का क्लास देखना है। तो सारे सब्जेक्ट रिवीजन हो जाएंगे, इसलिए टेस्ट सीरीज से जुड़ जाइएगा। चलिए हम लोग लास्ट यहाँ तक पढ़ लिए थे लास्ट क्लास में छत्तीसगढ़ के पांचवें अनुसूची में वर्णित विकास खंडों की संख्या के अनुसार। आज हमारा क्वेश्चन पहला चालू हो रहा है, बताइए कि निम्नलिखित चट्टानों में कौन आग्नेय चट्टानों के उदाहरण है। क्वेश्चन आपके सामने हाजिर है, आंसर टाइप करना चालू कर दीजिए। बताइए निम्नलिखित चट्टानों में, निम्नलिखित चट्टानों में कौन आग्नेय चट्टानों के उदाहरण है? ऑप्शन है गिसेराइट, गैब्रो, नीस और चर्ट। और ये सब महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सबसे पूछा गया क्वेश्चन है, एग्जाम में पीएससी पूछ चुका है, व्यापम पूछ चुका है, इसलिए क्वेश्चन बने हैं। तो अपनी तैयारी को जांच, और अगर तैयारी नहीं है तो इस टेस्ट सीरीज से जुड़ करके खुद की तैयारी को धार कीजिए, तेज कीजिए, क्योंकि अब समय नहीं है। चुनाव खत्म होगा कि वैकेंसी आना चालू होगी, और अभी से अगर आपने अपने आप को रेडी नहीं कर रहे हैं तो आप कॉम्पिटिशन की दुनिया में बहुत पीछे छूट जाएंगे, है ना। इसलिए सिंसियरली बता रहा हूँ कि सिंसियरली आप थ्योरी घर में पढ़िए और टेस्ट दीजिए, क्योंकि टेस्ट में टाइमिंग होगा, माइनस मार्किंग होगा, तो आप अपने सही स्तर को जांच पाएंगे। आइए तो इसका सही आंसर बताइए। चलिए आंसर देना चालू कीजिए भैया। इसका सही आंसर बेटा बताइए, बताइए कौन से आग्नेय चट्टानों के उदाहरण हैं, है ना। तो आंसर भैया आग्नेय चट्टानों के उदाहरण सर गिसेराइट, गैब्रो, नीस और चर्ट में से जो है वो है गैब्रो, गैब्रो, गैब्रो। तो कौन है answer sir? Gabbro is the right answer. कौन? Gabbro is the right answer. Gabbro कौन है भैया? आ जाओ यार, कैसे कर रहे हो? हाँ रुक जाओ। हाँ तो गैब्रो जो है अलग कलर ले लेते हैं ताकि आपको दिखेंगे। गैब्रो जो है भैया यही आपके राइट आंसर है। कौन? गैब्रो। तो गैब्रो जो है ये आपका किसका है? आग्नेय चट्टान के उदाहरण है, ठीक है। जबकि याद रखेंगे भैया गिसेराइट, नीस, ये सब किसके हैं? तो ग्रेनाइट जो होता है आग्नेय चट्टान का, उसी आग्नेय के अवसाद के रूप में कौन बनता है? नीस बनता है, ठीक है, याद रखिएगा। ठीक, तो सबको ध्यान रखना किस किस कैटेगरी में आते हैं। चलिए चलते हैं हम आगे नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने हाजिर है ये। अब बताइए उचित मिलान करना है आपको। एक तरफ दिया है चट्टानों के नाम ही ग्रेनाइट, बेसाल्ट, क्ले व सेल और क्ले और सेल और साथ में कॉन्ग्लोमरेट एक तरफ दिया आपको नीस, स्लेट, एम्फीबियोलाइट, सिस्ट और क्वार्ट्जाइट। बताइए आप देखिए छत्तीसगढ़ के आग्नेय शैल समूह ने आपके शैल समूहों से जुड़ा हुआ चैप्टर है, तो बताइए भैया आपको क्या सही आंसर। ठीक है, आंसर बताना चालू कीजिए, आंसर बताइए, चलिए चालू कीजिए आंसर देना। हाँ ये मेरे द्वारा सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो अपने क्लास टेस्ट में बच्चों को ले रहा हूँ। क्लास में बच्चों को इतना प्रिपेयर करवा रहे हैं और वही टेस्ट आपके लिए फ्री में यूट्यूब में डाल रहा हूँ। तो देखिए मेरे ही बनाए हुए क्वेश्चन भैया पूरे पड़े हुए हैं ना, पूरे पांडुलिपि हाथ से लिख लिख के बनाए हुए क्वेश्चन है। नॉर्मल कॉपी किताब जो आप देखते होंगे मार्केट से लेके उसमें नहीं मिलेंगे, क्योंकि अब ये सेक्शन वो है जो आने वाले समय में क्वेश्चन जहाँ से पूछेगा, है ना। आइए तो बताइए इसका सही आंसर क्या है। तो सही आंसर की ओर चलते हैं। चलिए।
सर इसका सही आंसर है ग्रेनाइट के साथ। सर ग्रेनाइट से, सर ग्रेनाइट से ही अवसाद क्या बनता है, मैं बताया था नीस बनता है सर। वन का ए हो गया भैया, वन का ए हो गया सर, वन ए तो यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी, अब क्या करें लीजिए, तो इसलिए एक पढ़ने से काम नहीं चलेगा, इसलिए ध्यान देना होगा। सर दूसरा देखते हैं, सर दूसरा बेसाल्ट देख लेते हैं। तो सर क्या एक का ए है तो दो का बी होगा क्या, बी वाला टिक मार दे क्या, ऐसी मारेंगे हड़बड़ा के और फिर क्या होगा, काम गड़बड़। तो ये देखते हैं बेसाल्ट जुड़ा हुआ है, बेसाल्ट किससे भाई, बेसाल्ट से क्या बनते हैं, एम्फीबियोलाइट और सिस्ट बनता है, एम्फीबियोलाइट और सिस्ट बनता है, एम्फीबियोलाइट और सिस्ट बेसाल्ट से जुड़ा हुआ है। क्लियर हो गई बातें, एम्फीबियोलाइट और सिस्ट जुड़ा हुआ है। तो भैया sir one A to C और एक का ए दो का सी हो गया, तो सर एक का ए दो का सी है तो बहुत सारा है सर, दो दो ऑप्शन बच गया, तो ए तो खत्म, डी भी खत्म, दो बच गए। अब क्या करें हम लोग, इसलिए देखिए दो से भी काम नहीं चल रहा है, मतलब पूरे चैप्टर जब तक आपको कमांड नहीं होगा आप नहीं बना पाएंगे। अब चार में कम से कम तीन पता हो तभी बनेगा। तो भैया अगला बताइए कौन सा है, अगला भैया क्ले व सेल। तो क्ले व सेल से क्या बनता है, तो क्ले व सेल, सेल से स्लेट बनता है, इसलिए तीन का बी, जब वन का ए दो का सी तीन का बी, तो वन का ए दो का सी तीन का बी हो जाएगा, तो ऑटोमेटिक चार का डी हो जाएगा, क्या चार कॉन्ग्लोमरेट का क्वार्ट्जाइट हो जाएगा, कॉन्ग्लोमरेट का क्वार्ट्जाइट। तो क से कॉन्ग्लोमरेट, क से क्वार्ट्जाइट याद रखिएगा। तो इस तरीके से भैया आप देख रहे थे मुख्य चट्टान उनसे अवसाद रूपांतरित होकर बनने वाले चट्टानों को आप देख रहे थे। तो ये है ग्रेनाइट से बनता है नीस, बेसाल्ट जुड़ा है एम्फीबियोलाइट सिस्ट से, क्ले और सेल जुड़े हैं स्लेट से, कॉन्ग्लोमरेट क्वार्ट्जाइट से जुड़ा है। तो इसका सही आंसर है सी सी सी। तो इसका सी है वो सही है, अन्यथा आपको तैयारी करने की आवश्यकता है। और आपको ये कैसा प्रश्न है, यही प्रश्न पूछा है इस बार के पीएससी में हम दोनों इस डायरेक्शन में आप काम करना चालू कर चुके हैं, तो आने वाले टाइम में आप इन्हीं प्रश्नों को अपने एग्जाम में देखेंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर, तब तक आप रेडी हो जाइए कि प्राचीन छत्तीसगढ़ के धरातलीय बनावट में प्रमुख स्थान किस शैल का है। प्राचीन छत्तीसगढ़ के धरातलीय बनावट में प्रमुख स्थान किस शैल का है, चलिए बताना चालू कीजिए। मैंने बोला ना मैं बस अब लुल्लू पुंजी वाला काम नहीं करूंगा, आपका मन बहलाने के लिए आपको बच्चे बच्चे क्वेश्चन दो आप सॉल्व करें, आपको लगे हाँ वह मुझसे बन रहा है, वेरी गुड, यही ये बढ़िया है। बच्चों को जनरली वैसे टीचर पसंद आते हैं जिनको वही वही क्वेश्चन पढ़ाता रहे जो उनको आता रहता है। भैया ये नए क्वेश्चन है जो आने वाले एग्जाम में दिखेंगे और फिर उनको वही बना पाएंगे जो क्लास देख रहे हैं। नॉर्मल आप मार्केट से ऑब्जेक्टिव रट रहे कुछ भी रट रहे उससे नहीं कवर होगा, इसलिए बोल रहा हूँ नए क्वेश्चन जो आने वाले हैं उनके लिए टेस्ट सीरीज से जुड़िए, क्योंकि खुद पीएससी में जो सिलेक्टेड इस बार लोग हुए हैं उन लोग क्वेश्चन बनाए तो आप लेवल समझ सकते हैं क्या होगा। इसलिए टेस्ट सीरीज से जुड़िए। ऑनलाइन टेस्ट सीरीज सात सौ निन्यानवे में भैया चौवन सौ लगभग चौवन सौ अधिक प्रश्न, चौवन सौ से अधिक प्रश्न है, तो इतना प्रश्न नहीं मिलेगा इस बार के साल का चौवन सौ प्रश्न पिछले साल का क्वेश्चन सेट दिया जा रहा है ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें, तो जुड़िए जरूर। तो प्राचीन छत्तीसगढ़ के धरातली बनावट में प्रमुख स्थान किस शैल का है? कड़प्पा, धारवाड़, आर्कियन, गोंडवाना, बताइए किसका है?
तो आंसर सर आर्कियन का है। किसका आंसर सर? आंसर है आर्कियन का है, क्योंकि सबसे प्राचीन धरातली बनावट होगा तो सबसे प्राचीन सेल समूह ही आर्कियन है, तो भाई इससे प्राचीन कोई हो ही नहीं सकता। जहां आर्कियन हो आर्कियन, आर्कियन नहीं है तो धारवाड़, धारवाड़ नहीं है तो कड़प्पा, कड़प्पा नहीं है तो विंध्यन, विंध्यन नहीं है तो भाई आपका गोंडवाना, और लास्ट में कोई नहीं है तो दक्कन। तो एक सीक्वेंस है आर्कियन, धारवाड़, कड़प्पा, विंध्यन, गोंडवाना और दक्कन, ठीक है। जिसके लिए एक छोटी सी ट्रिक होती है जिससे आप इस सीक्वेंस को हमेशा याद रखेंगे, सबसे प्राचीन हो जाता है। इसका ट्रिक लिख देता हूं, अंधा कवि गोंड, तो अंधा कवि गोंड या गोंद, तो अंधा कवि गोंड, तो अ से हो गया आर्कियन, ठीक है, आर्कियन, धा से हो गया धारवाड़। अब हमेशा आप सीक्वेंस याद रखेंगे, सबसे पहले कौन बना आर्कियन, फिर कौन धारवाड़, तो सबसे प्राचीन आर्कियन, सबसे लेटेस्ट दक्कन धारवाड़, उससे उसके बाद कड़प्पा, क फॉर कड़प्पा, उसके बाद we four Vindhyan. तो ट्रिक याद रख लीजिएगा भैया, है ना, विंध्यन। फिर आगे गो फॉर गोंडवाना, गोंडवाना जानते हैं कोयला के लिए फेमस है जो, यस सर, गोंडवाना जो कोयला के लिए फेमस है। लास्ट में ड फॉर दक्कन, या जिसको हम लिखते हैं दक्कन, यस। तो सबसे प्राचीन है भैया आर्कियन, सबसे लेटेस्ट भैया आपका दक्कन, ठीक है। कड़प्पा जो कि चूना के लिए फेमस है, ठीक है। धारवाड़ जो कि आपके लोहे के लिए फेमस है। आपका जो गोंडवाना है विंध्यन जो कि आपका संगमरमर के लिए फेमस, संगमरमर और चूना दोनों के लिए फेमस है, ठीक है, संगमरमर के लिए फेमस है। और गोंडवाना जो कि आपका कोयला के लिए फेमस है, ये सब पता होना चाहिए, पूछता है, ठीक है। इसलिए जहाँ कड़प्पा होगा वहाँ चूना होगा, चूना और चूना होगा तो वहाँ क्या होगा, सीमेंट प्लांट ज़्यादा होगा। इसलिए देखिए छत्तीसगढ़ के मैदान में कड़प्पा शैल समूह है, इसलिए छत्तीसगढ़ के मैदान में मिलता है cement plant, yes sir. Dharwad मिलता है बस्तर तरफ, वहीं मिलता है लोहा, लोहा बैलाडीला पहाड़ी से, यस सर, ये ध्यान रखिएगा। गोंडवाना मिलता है हमारा पूर्वी बघेलखंड की पहाड़ी, सरगुजा संभाग तरफ में, छुरी मतरंग उदयपुर की पहाड़ी में, इसलिए गोंडवाना मिलता है भैया हमको क्या कोयला मिलता है, यस। यहीं से सब जन्म होता है बेटा। आओ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बैंगनी रंग की बलुआ पत्थर छत्तीसगढ़ में कहाँ पाई जाती है? बहुत बताया ना, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है जो आए हैं एग्जाम में और जो आएंगे वो क्वेश्चन है भैया, तो इसलिए ध्यान से एकदम पढ़िए, रट लीजिए इसको क्वेश्चंस को, और नहीं इस स्तर पे तैयारी तैयारी कीजिए, इसलिए पूरा टेस्ट सीरीज से जुड़िए, पढ़िए। और हाँ, एक और खुशखबरी कि अभी और कोई कोर्स से जुड़ना होगा ऑनलाइन, तो ऑनलाइन बहुत सारे कोर्सेज हैं, आप जो भी तैयारी करते हैं, शिक्षक विक्षक जो भी तैयारी करते हैं, सी एफ एस एफ जो भी आपका टारगेट है, food inspector, hostel warden, labour inspector, जो भी आपकी टारगेट, सबसे जुड़ा हुआ कोर्स अर्जुना के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे है और सब में सत्तर परसेंट की छूट चल रही है। अभी इस दिवाली के कुछ पाँच छः दिन लॉन्च किया गया है, तो उससे जुड़ जाइए और उस कोर्स का फायदा उठा लो। सत्तर परसेंट का छूट है, नहीं मिलेगा दोबारा। हाँ, क्योंकि दीपावली साल में एक बार आता है और दीपावली में सबसे बड़ा धमाका ऑफर दिया जाता है, सभी कोचिंग द्वारा दिया जाता है, तो हमारे द्वारा भी दिया गया है, ये एक प्रोटोकॉल जैसा ही समझ लीजिए। तो आप जुड़ जाइए अगर जुड़ना है तो, वो मैं आपका पर्सनल सलाह है, मेरा बताना आपका फर्ज है कि भाई हाँ इससे आपका पैसा बचेगा, फायदा है, इसलिए जुड़ जाइएगा।
बैंगनी रंग की बलुआ पत्थर छत्तीसगढ़ में कहाँ पाई जाती है बताइए? बलौदा बाजार, सोनाखान, देव बलौदा और संजारी बालोद। तो बैंगनी रंग की बलुआ, बलुआ पत्थर कहाँ पाई गई है, कहाँ पाई जाती है? बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछेगा, जल्दी से बताइए, है ना। चलिए सर सही आंसर बताइए, मैं देखना चाहता हूँ इसका आंसर कितने लोग दे पाते हैं, क्योंकि पूछा हुआ क्वेश्चन है ये बता रहा हूँ मैं, इसको हाईलाइट करने के लिए लेके आया हूँ क्योंकि फिर पूछा जाएगा ये, इस विशेषता है इसकी। यस, और ये बताता हूँ सिर्फ बैंगनी रंग की नहीं, गुलाबी रंग की भी पत्थर कहीं मिल रही है हमारे सोनाखान के आसपास। तो बहुत सारे क्षेत्र हैं जहाँ अलग अलग कलर की मिल रही है, उनको पूछेगा आने वाले टाइम में, इसलिए इसको रेडी कर लीजिए अभी से। तो बैंगनी रंग की जो बलुआ पत्थर ही मिलता है दोस्तों आपका संजारी बालोद में। कहाँ मिल रहा है? संजारी बालोद में। याद रख लीजिएगा answer D is the right answer. जो तुक्का मारे होंगे ठीक है, मगर जिनको नहीं पता तो उसको देख लीजिए, संजारी बालोद मिलता है बैंगनी रंग का पत्थर। ठीक, आइए बैंगनी रंग का बलुआ पत्थर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सबसे प्राचीन अवसादी चट्टान छत्तीसगढ़ में कौन है बताइए? सबसे प्राचीन अवसादी चट्टान कौन है पूरे छत्तीसगढ़ में? पूरे छत्तीसगढ़ में सबसे प्राचीन अवसादी चट्टान बोला है, सबसे प्राचीन चट्टान सर आर्कियन है, और बोला अवसादी चट्टान कौन है? तो पहले जो चट्टान बनेगा सबसे पहला, उससे जो टूटेगा दूसरे नंबर वाला अवसाद, उससे टूटा तीसरे नंबर वाला अवसाद, चौथे नंबर वाला अवसाद, इस तरीके से, ठीक है। और कोई टूट के बहुत अधिक गहराई में दब गया तो बहुत अधिक प्रेशर तापमान लेकर के उसका रूपांतरण हो जाएगा। तो चलिए सबसे प्राचीन अवसादी चट्टान छत्तीसगढ़ में कौन है? आर्कियन है, धारवाड़ है, कड़प्पा है, गोंडवाना है, बताना चालू कीजिए। चलिए सर सही आंसर है सबसे प्राचीन चट्टान तो आर्कियन है, पर आर्कियन तो मूल चट्टान है, ये अवसादी चट्टान, अवसाद माने क्या होता है? जो मूल चट्टान से टूट के बना हो। तो सबसे पहले कवि ट्रिक क्या था? अंधा कवि गुण। सबसे प्राचीन आर्कियन, आर्कियन धा, अंधा का धा, धा फॉर धारवाड़, मतलब आर्कियन के टूटने फूटने अवसाद से ही बना होगा कौन? अंधा, आर्कियन के अवशेष से अवसाद से बना होगा धा फॉर धारवाड़, तो अंधा, तो सेकंड नंबर वाला धारवाड़ इसका आंसर होगा। बच्चे प्राचीन देख करके फट से मार देंगे आर्कियन, और नहीं धारवाड़ अवसादी चट्टानों में सबसे प्राचीन है धारवाड़। यस हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं भैया, अब आओ अगला क्वेश्चन ले लो। दुर्ग संभाग की चिल्फी घाटी, सुनिएगा ध्यान से कि दुर्ग संभाग की चिल्फी घाटी सीरीज किस क्रम की चट्टानों से संबंधित है बताइए। दुर्ग संभाग की जो चिल्फी घाटी सुने, चिल्फी घाटी कबीरधाम वाले क्षेत्र में मिलती है, यस है ना। कौन से वन पाए जाते हैं? सागौन वनों के लिए फेमस है कि साल वनों के लिए फेमस है बताइए। वही चिल्फी घाटी का बात कर रहा है, तो दुर्ग संभाग की चिल्फी घाटी सीरीज किस क्रम की चट्टान के लिए फेमस है? कौन से क्रम की चट्टान वहां पाई जाती है? आंसर भैया एकदम क्लियर, सेकंड नंबर वाला अंधा, धापुर धारवाड़। तो चिल्फी घाटी जुड़ा है आपके धारवाड़ से, धारवाड़ से, धारवाड़ से। आंसर दीजिए, सिर्फ सुनिए मत, सीखिए, नहीं है तो तैयारी कीजिए इस स्तर पे, नहीं तो सारे क्वेश्चन आपके छूटेंगे इस चैप्टर से आने वाला, आपको खुद महसूस हो रहा होगा। नेक्स्ट प्रश्न है भैया आपके लिए, आओ, किन चट्टानों के विखंडन से ही रेगुर मिट्टी का निर्माण होता है? तो किस चट्टान के विखंडन होने से रेगुर मिट्टी बनेगी? रेगुर किसको बोलते हैं? काली मिट्टी को। तो किन चट्टानों टूटने से काली मिट्टी बनती है, ये पूछना चाह रहे हैं, इसलिए काली मिट्टी ने देखिए रेगुर लिख दिया ताकि क्वेश्चन भैया आपको और घुमा दिया जाए। ठीक है, तो बताना चालू कीजिए किन चट्टानों के विखंडन से भैया बनती है रेगुर मिट्टी या काली मिट्टी। चलिए वेट करता हूं, मैं देखता हूँ कितने आंसर देना, फटाफट आंसर देते चलिए, है ना। और इस एक बात का और ध्यान रखिएगा कि टेस्ट सीरीज तो ज्वाइन आप कर रहे हैं, उसको पढ़ भी लेंगे, रट भी लेंगे, ताकि एग्जाम में अगर क्वेश्चन है तो डायरेक्ट सॉल्व कर लें, मगर उसमें जो गलती होगा उसके जो जो आंसर आपका गलत हो उस क्वेश्चन के गलत वाले आंसर का थ्योरी जरूर रिवीजन कीजिएगा, क्योंकि टेस्ट का सही मायने वही है कि जो आपका गलत हुआ है उसका थ्योरी रिवीजन कीजिए, क्योंकि आपका उसका थ्योरी वीक था तभी आंसर गलत हुआ। इसलिए टेस्ट ये भी बता देता है कि आपका पूरे पढ़े हुए जीएस के हिस्से में से कौन सा हिस्सा वीक है, पूरे सब्जेक्ट में से कौन सा टॉपिक वीक है, ये भी टेस्ट में गलत हुआ आंसर बताता है। तो केवल उसको ही अच्छे से पढ़ के जाना होगा ताकि आपको आपकी कमजोरी पता रहे, इस बात का ध्यान रखिएगा। क्लियर हो गई बात है? ठीक। तो किन चट्टानों के विखंडन से रेगुर मिट्टी का निर्माण होता है? तो आंसर एकदम क्लियर है भैया, वो है आपका, बताइए क्या होगा? दक्कन ट्रैप। कौन होगा? दक्कन ट्रैप। यस, तो जाएगा आंसर सर दक्कन ट्रैप के, जो सबसे अंतिम वाला था ना, अंधा कवि गोंड में डफ और दक्कन वाला, यस, तो दक्कन ट्रैप वाला है भैया आंसर इसका। चलते हैं नेक्स्ट, आगे बढ़िए, लास्ट छह प्रश्न बचे हैं, फटाफट सॉल्व कीजिए, बताइए। मालतीपुरी और परपटिया, ध्यान सुनिए, क्वेश्चन पूछा गया है, इसका एक ठो नाम पूछा था, मैं दोनों नाम लेके आ गया हूं, अगली बार इसका दूसरा नाम पूछ सकते हैं, दोनों पूछ सकता है, है ना। तो याद रखिए मालतीपुरी और परपटिया नामक एडवेंचर जोन छत्तीसगढ़ के किस स्थान में स्थापित किए गए हैं? तो मालतीपुरी और भैया परपटिया दोनों ही एडवेंचर जोन है। छत्तीसगढ़ के किस स्थान में स्थापित है? चरामा कांकेर में, कांगेर घाटी बस्तर में, मैन पाट में, या सिहावा धमतरी में? फटाफट बताइए। सिहावा गंगरेल डैम धमतरी, छत्तीसगढ़ का गोवा, ये सब तो जान ही नहीं इसके बारे में। छत्तीसगढ़ का गोवा किसे कहा जाता है? गंगरेल डैम धमतरी वाले को, है ना। यस, याद रखिएगा, उसे छत्तीसगढ़ का गोवा के नाम से जानते हैं गंगरेल डैम, क्योंकि उसको पूरा टूरिज्म के हिसाब से डेवलप किया जा रहा है, वहाँ वाटर स्पोर्ट्स वगैरह लाया जा रहा है, जेटस्की वगैरह लाया जा रहा है, पूरा बीच डेवलप किया जा रहा है। हाँ, तो बताइए, तो मालतीपुरी परपटिया नामक एडवेंचर जोन कहाँ है? और बता रहा हूँ ये सत्तर परसेंट का जो ऑफर वाला आया है, है ना, इसमें लाभ सुनिश्चित कर लो अपना। फिर क्यों दीपावली साल में एक बार आता है तो ऐसा ऑफर भी साल में एक ही बार आएगा, इसका फिर ऑफर और भी आएंगे, मगर इतना ज्यादा नहीं ऑफ दिया जाएगा सत्तर परसेंट। तो ठीक, जिसको जुड़ना होगा उनके लिए बता रहा हूँ भाई, कोई जो जबरदस्ती आप खुद से पढ़ते हैं पढ़िए, मगर अगर लग रहा है कि नहीं मुझे ज्वाइन करना है तो इसी समय ज्वाइन कीजिए ताकि आपका ही पैसा बचे। मेरा बस इतना कहना है कि आपको ही फायदा हो, ठीक है, आपकी लक्ष्मी बच जाए इस लक्ष्मी पूजा में।
चलिए, और टेस्ट सीरीज से जुड़िएगा क्योंकि खुद जो पीएससी कैंडिडेट है वो क्वेश्चन बना रहे हैं, आपको पहली बार बता चुका हूँ। तो सही आंसर इसका कि म से मालतीपुरी, प से परपटिया नामक एडवेंचर जोन है, मैन पार्ट में कहाँ है? मैन पार्ट में है, मैन पार्ट में है, ध्यान रखिएगा दोनों को ही, ठीक है। तो दोनों को डेवलप किया जा रहा है मैन पार्ट में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। किस पाट प्रदेश के पूर्व में जमीर पाट एवं पश्चिम में लहसुन पाट विद्यमान है? आ गया क्वेश्चन, और आप में से अस्सी परसेंट बच्चे इसको बताने में फेल होंगे, लिखित तौर पर दे रहा हूँ, जियोग्राफी हम ध्यान से पढ़ते ही नहीं, भूल वैसा। तो किस पाट प्रदेश के पूर्व में है जमीर पाट, उसके पूर्व में जमीर पाट, पश्चिम में है लहसुन पाट। तो बताइए कि कौन सा पाट प्रदेश है जिसके पूर्व में है कौन? पूर्व में है जमीर पाट, और जिसके पश्चिम में कौन है? जिसके पश्चिम में भैया आपका लहसुन पाट, लहसुन पाट। तो बीच वाले को आपको बताना है कि बीच में कौन है? जमीर पाट पूर्व में, पश्चिम में लहसुन पाट, बीच में कौन आएगा? बताइए फटाक से, ठीक है, बोलना चालू कीजिए फटाक से, आंसर दीजिए। जारंग पाट आएगा, जसपुर पाट आएगा, सामरी पाट आएगा, मैन पाट आएगा, क्या आएगा? So the right answer is, गौर से देखिएगा, अब वो पल आने वाली है जब इसको खतरनाक क्वेश्चन का आंसर आपको मिलने वाला है, और वो खतरनाक आंसर भैया सामरी पाट। तो बीच में है इसके सामरी पाट, ये दिमाग में बना, बना कर रख लो भैया ये डायग्राम। सामरी पाट के पूर्व में जमीर है, पश्चिम में है लहसुन, तो एल एस जे ऐसे करके याद रख लीजिएगा, ठीक है। एल एस जे लहसुन, सामरी और जसपुर। आप किसी को भी पूर्व पश्चिम पूछेगा आप बता सकते हैं, ठीक। तो ये बोलेगा जमीर के पश्चिम में सामरी है, सामरी के पश्चिम में लहसुन है, लहसुन के पूर्व में सामरी, सामरी के पूर्व में जमीर है, दोनों के बीच में सामरी पार्ट है, ठीक। चलिए तो आंसर क्लियर हो गया। कितने तरीके से क्वेश्चन पूछेगा आप देख ही चुके हैं, तो उस डायग्राम को ध्यान रखें, लहसुन पार्ट, सामरी पार्ट, जमीर पार्ट। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं अब हम लोग। तो अगला क्वेश्चन फिर आपका ऐसा है जो आपको हमेशा पढ़े हुए मार्केट के नॉर्मल बुक से जो आप बार बार पढ़ते हैं, तो जो रटा हुआ आपका आंसर है उसकी वजह से आप गलत करके आ देंगे। ये क्वेश्चन कंफ्यूजन होना लाजमी है, लाजमी है कि तुम इसमें कंफ्यूजन होना तय है आपका। क्या भैया, गौरा लाटा की चोटी किस पार्ट प्रदेश में अवस्थित है? आदमी फट से सुनता है, जो पढ़ा वाला बोलता है फट से सामरी पार्ट, सामरी पार्ट सर, सामरी पार्ट, तो ले लो। जमीर पार्ट, लहसुन पार्ट, पंडरा पार्ट, धूरा पार्ट, सामरी पार्ट तो है ही नहीं गुरु, अब क्या मारोगे? ऐसे केस में क्या किया जाएगा? जब सामरी पार्ट सामरी पार्ट पढ़ के आप बड़े हुए हो हर बुक में, तब ये बताइए भैया, जब सामरी पार्ट तो ऑप्शन में ही नहीं है और इनमें से कोई नहीं भी नहीं दिया है, तो क्या क्वेश्चन गलत है? विलोपित करवा दे। चलो आप बोलते हो विलोपित करवा देते हैं, मगर जो बना देगा उसको भैया पूरा पूरा नंबर मिलेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन सौ प्रतिशत सही है। गौरा लाटा की चोटी किस पाट प्रदेश में अवस्थित है, बताइए फटाक से।
तो गौरलाटी की चोटी हम लोग तो नॉर्मल सोचते हैं सर कि गौरलाटी की चोटी जो है आपकी सर आपके बलरामपुर जिला के सामरी पाट में है, मगर बता देते हैं बलरामपुर जिला के सामरी पाट का ही हिस्सा है कौन, तो इसका आंसर जो होगा वही सामरी पाट का जो हिस्सा है, तो सामरी पाट का एक हिस्सा के रूप में है कौन, अभी पढ़े थे लहसुन पाट, सामरी पाट और कौन, जमीर पाट। तो सामरी पाट का ही विस्तृत रूप में भैया कौन है, लहसुन पाट है। और आपका लहसुन पाट is the right answer for Gauralata की चोटी, कौन, लहसुन पाट। तो जब सामरी पाट ना दिया हो तब क्या लेंगे, लहसुन पाट लेंगे, ठीक है, क्योंकि जो पूरा सामरी पाट है उसके पश्चिम में आप देखें तो भैया कौन है, लहसुन पाट, और यहीं पे भैया गौरलाटी चोटी। मुख्य रूप से सामरी पाट के लहसुन पाट में ही ये चोटी है, है लहसुन पाट में, मगर लहसुन पाट खुद सामरी पाट का हिस्सा, इसलिए सामरी पाट सामरी पाट आप पढ़ते रहते हो, इसलिए कभी एग्जाम अगर सामरी पाट आया तो आंसर, नहीं आया तो लहसुन पाट आंसर लेना है आपको, इस बात का ध्यान रखिएगा जो बताना चाहूँ मैं, है ना। चलिए, क्योंकि इतनी बारीकी से आप ना पढ़े होंगे ना आपको पढ़ाया गया होगा, इसलिए यहीं से देख के सीखते रहिए। और फिर बोलूँगा मैं, छत्तीसगढ़ का भूगोल का मेरा भैया जियोग्राफी का मेरा क्लास है, केवल चार सौ निन्यानवे रुपये में है, पढ़ो सीखो और उसे जुड़ लो, है ना। चलो उसी में सभी तरह डिटेल में पढ़ाया जा रहा है एक चीज जिसका आप एक बार पढ़ लिए तो प्री मेंस इंटरव्यू जीवन भर के लिए भूगोल का टेंशन खत्म। बिलासपुर के मैदान की सीमाओं का उचित मिलान करें। अब बिलासपुर के मैदान का बात किया ना, बिलासपुर के मैदान की क्या क्या सीमाएं हैं, उन सीमाओं का उचित मिलान कीजिए। पूरा आप पूरा पीएससी लेवल के क्वेश्चन है, कूटबद्ध तरीके से और उस तरीके के क्वेश्चन पूछा गया है, एनालिटिकल क्वेश्चन पूछे गए हैं। बताइए क्या होगा आंसर, बताइए। ठीक है, पूर्वी सीमा, बिलासपुर के मैदान की पूर्वी सीमा में कौन है इन चारों में से, पश्चिमी सीमा में कौन है, उत्तर पूर्वी सीमा में कौन है और उत्तर पश्चिमी सीमा में भी कौन है, ये आपको बताना है। तो बिलासपुर के मैदान की सीमाओं के बारे में आपको बताना है कि सीमाएं में कौन कौन है। चलिए बताना चालू कीजिए, समय देते हैं आपको हम मिलान करने के लिए। लीजिए मिला लीजिए, बाद में सर दिख नहीं रहे, हट जाइए थोड़ा, लीजिए हम हट जाते हैं भैया, क्योंकि एक्सक्यूजेस ज़्यादा होते हैं बच्चों के पढ़ाई से ज़्यादा, है ना। आइए चलिए देख लीजिए, इतने देर क्वेश्चन नहीं देख पाए हैं तो फिर पीछे करके देख लीजिए, है ना। बनाना चालू कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा। तो भैया जो बिलासपुर का मैदान है, पहले तो आप समझते चलिएगा कि सर अगर ये छत्तीसगढ़ ऐसे ही पढ़ना है आपको, ये छत्तीसगढ़ डब्बा से बना लिए, ये सरगुजा संभाग, ये बिलासपुर संभाग, ये रायपुर दुर्ग संभाग और ये हो गया बस्तर संभाग। यहाँ पे अगर मैं बना देता हूँ, आपको समझने के लिए बनाता हूँ क्या भैया, बिलासपुर का मैदान, क्या बना दिया, बिलासपुर का मैदान बना दिया हूँ सर मैं।
तो इसकी पूर्वी सीमा में, बिलासपुर मैदान की पूर्वी सीमा में क्या है ये पूछ रहा है, बताइए क्या होगा। तो सर यहाँ से आपको दिखता है कि यहाँ से हसदेव मांड नदी निकलती है सर, हसदेव मांड नदी कौन निकलती है? हसदेव मांड नदी, ठीक है, कौन निकलती है? हसदेव मांड नदी। तो भैया पूर्वी सीमा में हो जाएगी क्या? हसदेव मांड नदी। क्लियर हो गई बात है? यस। जैसे हसदेव और मांड नदी का निकलता है, यहाँ से निकलता है, यहाँ से मांड निकलता है, हसदेव मांड नदी पूर्वी सीमा बनाती है बिलासपुर मैदान की। सर इसकी पश्चिमी देखिए, पूर्व दिशा देखने आता है नहीं आपको, ये देखिए आपका जो भी बिंदु है, इस बिंदु से दाहिने हाथ की ओर पूर्व होता है, बाएं हाथ की ओर पश्चिम होता है, सर के तरफ उत्तर होता है, पैर की तरफ होता है दक्षिण। तो ये बिंदु है, बिंदु से दाहिने, दाहिना तरफ है, दाहिने तरफ क्या है? पूर्व, बाएं तरफ पश्चिम, तो पश्चिम की तरफ सीमा बनाती है। किस कैसे करते हैं, एक बैक, पश्चिम की ओर जो सीमा बनाती है भैया कौन सी नदी है? बिलासपुर दिख रहा है, तो बिलासपुर कौन सी नदी है? अरे अरपा और लीलागर। कौन है? अरपा लीलागर। तो बिलासपुर के मैदान की पश्चिमी सीमा बनाती है अरपा नदी और लीलागर नदी। पूर्व की सीमा हसदेव और मांड, पूर्व की सीमा हसदेव और मांड, पश्चिम की सीमा आपके अरपा और लीलागर, ठीक है। लीलागर जिसका प्राचीन नाम है निडिला। यस, ये भी हो गया सर। अब क्या होगा आंसर बताइए, आंसर तो आपको क्लियर हो गया इतने में ही, और, और बताइए आगे। तो सर आपको कारण सहित पता होना चाहिए कि उत्तर पूर्व सीमा पर, अब उत्तर पूर्व सीमा पर है तो सर ये होता है उत्तर, ये होता है पूर्व, तो दोनों के बीच का ये वाला हिस्सा, तो इसका भी उत्तर, इसका दक्षिण, उत्तर और ये पूर्व है, तो इसका ये वाला हिस्सा। यहाँ पे, यहाँ पे कौन है सर? यहाँ पर इसके है उत्तर पूर्व सीमा में छुरी उदयपुर की पहाड़ियां हसदेव बेसिन, क्योंकि हसदेव बेसिन ही होगा तो छुरी उदयपुर की पहाड़ियां और हसदेव बेसिन। अब बोल रहा है उत्तर पश्चिमी सीमा, तो उत्तर पश्चिमी क्या होगा? ये उत्तर, ये पश्चिम, तो ये वाला हो गया उत्तर पश्चिमी सीमा, तो इसका लीजिए ये वाला हिस्सा उत्तर पश्चिमी सीमा। यहाँ पे क्या होगा इस तरफ वाले में संभाग के हिसाब से, तो वहाँ लास्ट में एक ही बच गया, उत्तर पश्चिमी सीमा ले लेंगे आप क्या? पेंड्रा लोरमी का पठार। तो भाई बिलासपुर के ऊपर पेंड्रा लोरमी तो है यहाँ पर, यस सर, तो पेंड्रा लोरमी का पठार। तो सही आंसर है आपका वन का ए, टू का सी, थ्री का बी, फोर का D, so right answer is C. तो अगर आप इस तरीके से तैयारी नहीं कर रहे हैं अपने छत्तीसगढ़ की, तो ना आपके व्यापम निकलने वाला एग्जाम कड़ू है मगर सत्य है, ना व्यापम में एक पोस्ट ले पाओगे ना पीएससी में। ऐसा पढ़ना जरूरी है, और पढ़ने के लिए आपको खुद से पढ़ना, खुद से पढ़िए, कोचिंग पढ़े कोचिंग पढ़िए, और टेस्ट सीरीज देना कंपलसरी, ऑब्जेक्टिव बुक सॉल्व करना कंपलसरी है। और डायग्राम ऐसे ही डायग्राम बना बना के प्रैक्टिस करना है, तब आपका काम बनेगा। चलिए हम ऐसे ही प्रैक्टिस कराते हैं। तो छत्तीसगढ़ भूगोल में अगर किसी को सीखना हुआ भूगोल, तो केवल चार सौ निन्यानवे में भूगोल पढ़ा रहा हूँ, ऑनलाइन पढ़ा है कोर्स ARJUNA CLASSES DIGITAL में, जुड़ जाना उससे, ये सब उसी में डिटेल में पढ़ाया गया क्वेश्चन। पर तो सोचिए जो पढ़ के निकलेंगे पीढ़ी वो कितनी एडवांस होगी बाकी पीढ़ी से, पुरानी पीढ़ियों से। अगला आगे लास्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन, पठार व उनकी महत्वपूर्ण चोटियों पर सही विचार प्रस्तुत करें। जो पठार है और उनकी महत्वपूर्ण चोटी, तो अलग अलग पठार उनके अलग अलग चोटियों पे आपको सही विचार प्रस्तुत करना है।
अब लोगों का हालत खराब हो जाएगा इस प्रश्न को देखने के बाद, क्योंकि वो तो भाई चोटी नाम की गौरा गौरा लाटा चोटी, देवगढ़ की चोटी, बदरगढ़ की चोटी, बैलाडीला की चोटी, बस इतना ही पढ़ते आ रहे हैं। तो ये क्या, ये टाइम पास के लिए ये पहाड़ और चोटियां बताइए। तो ये अलग अलग चोटी और पठारों का नाम है आपके सामने। बुरजू डी, सीनी गुआ पहाड़, डूंगर पहाड़, सुलेसा पहाड़ी, इधर है खुरिया पठार, जसपुर पठार, खुरिया पठार, जसपुर पठार। तो बताइए कौन सी चोटी कौन से पठार का हिस्सा है, ये आपको बताना है और इसमें सही मिलान करना है कि क्या बुरजू डी खुरिया में है, क्या सीनी गुआ जसपुर में है, क्या डूंगर खुरिया में है, क्या सुलेसा जसपुर में है। इसमें से कौन सा सही उत्तर का चयन कीजिए। केवल एक सही है, एक और दो सही है, एक दो और तीन सही है, या उपरोक्त सभी सही है। मतलब ये पूरा का पूरा ही सही मिलान है, ये आपको बताना है। फटाक से बताइए इसका आंसर। ठीक है, चलिए बोलना चालू कीजिए। ठीक, आइए आंसर दीजिए भैया, बिना आंसर दिए काम नहीं बनेगा। मैं फिर बोल रहा हूं, सीरियस होकर पढ़ना चालू कर दीजिए, नहीं तो जीवन में आप केवल टाइम पास करते करते निकल जाएंगे। ये कोचिंग वोचिंग इस पुस्तक उस पुस्तक ऐसा करते हुए निकल जाएगा पूरा समय, तो कहीं भी आप सही नॉलेज नहीं लेंगे तो सही पोस्ट भी नहीं मिलेगा, है ना। ऐसा तैयारी होना चाहिए डिटेल में इतना। सही आंसर है सर इसमें बुरजू डी का जो है भैया खुरिया पठार, तो सही बात है। बुरजू डी कहाँ है? तो खुरिया पठार में है। आप में से बहुत को नहीं पता होगा खुरिया पठार खुद कहाँ पे है, लिखित दे सकता हूं मैं इस बात को। दूसरा सीनी गुआ पठार का सही आंसर है जसपुर पठार में है, तो सर बुरजू डी खुरिया पठार में ही है और सीनी गुआ जसपुर में। तो कैसे याद रखते हैं हम लोग, सीनी का स जसपुर का स, तो जसपुर के स से सीनी गुआ, जसपुर के स से सीनी गुआ, जसपुर के स से सीनी गुआ। क्लियर बात है। यहाँ ऊ की मात्रा, ये यहाँ पे भी ऊ की मात्रा, तो ऊ की मात्रा, ऊ की मात्रा, ऊ की मात्रा, ऊ की मात्रा पकड़ के याद रखते हैं। क्लियर हो गई बात है? यस सर। फिर इसके बाद में अगर दिमाग खराब करने बुरजू डी के बाद अगला क्वेश्चन आएगा तो डूंगर पहाड़ खुरिया पठार सही है क्या? नहीं, डूंगर पहाड़ है बेटा जसपुर पर में, मरे तो सही नहीं मिलाया है, मतलब ये गलत है। तो डूंगर पहाड़ जसपुर में है। सुलेसा पहाड़ी कहाँ है सर? सुलेसा पहाड़ी है खुरिया में। कहाँ है? खुरिया में। तो भैया ये भी गलत हो गया। तो ये मगर आप याद रखिए बुरजूडी खुरिया, डूंगर पहाड़ खुरिया, सीनी गुआ जसपुर, है ना, बुरजूडी भैया खुरिया, कौन? बुरजूडी खुरिया और सुलेसा पहाड़ी खुरिया, सुलेसा पहाड़ी खुरिया और सीनी गुआ जसपुर और डूंगर पहाड़ जसपुर। कौन? डूंगर पहाड़ जसपुर। इसका सही आंसर केवल एक सही है, दो सही है, केवल एक सही है क्या? हाँ एक तो सही है, एक और दो दोनों सही, एक और दो दोनों सही। इसका सही आंसर है कि सर बी सही है, तो केवल B is the right answer. आप सब उपरोक्त सभी वाला मारे होंगे बहुत लोग। चलिए, हालांकि इतना जल्दी तो मार भी नहीं पाए होंगे, इस क्वेश्चन समझ ही नहीं आ रहा होगा पहले तो। लास्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं आज के।
उचित मिलान कीजिए। तो कैमूर पर्वत श्रृंखला, रामगढ़ पहाड़ी, बिजली मैना पहाड़, सुहागपुर बेसिन, इधर आपको दिया सतपुड़ा पर्वत श्रेणी का हिस्सा है, विंध्याचल पर्वत श्रेणी का हिस्सा है, पश्चिम बंगाल का हिस्सा है, चांग बखार देवगढ़ की पहाड़ी है। नीचे ऑप्शन दिए, आप बताइए what is the right answer. आज का लास्ट प्रश्न आपके सामने हाजिर है, जो आपकी आंख भी खोल देगा इस दीपावली से पहले, ताकि दीपावली के बाद आकर के आप सही मायने में सही डायरेक्शन, सही गाइडेंस के साथ सही संस्थान, सही टीचर, सही कोचिंग से जुड़ करके अपनी तैयारी को एक दिशा दें। तो बताना चालू कीजिए अपना फाइनल आंसर, ठीक। और ज्योग्राफी, छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी, हाँ छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी का ही क्वेश्चन है। और क्यों इस तरीके इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन दिख रहे हैं, अच्छे अच्छे लेवल के, क्योंकि सारे क्वेश्चंस मैंने अपने हाथों से बनाए, मेरे हाथ में पड़ा हुआ पांडुलिपि देख रहे हैं आप, यस, और पांडुलिपि मैंने मेरे हाथ से बनाया हुआ लिपि, और क्वेश्चंस मैंने बनाए हैं और जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं और बहुत सारे आएंगे उस हिस्से से। दूसरी बात यह है कि मैं छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी खुद पढ़ा रहा हूँ अर्जुना संस्थान में, और जो ऑफलाइन पढ़ा रहा हूँ वही क्लास ऑनलाइन में डल रही है। तो ऐसा कोई बेमानी की अलग से रिकॉर्डिंग करके डल रहा है, जो ऑफलाइन पढ़ेंगे वही वाला ऑनलाइन में डल रहा है, ताकि ऑफलाइन वाला ही क्लास आपको ऑनलाइन मिले, तो आपके साथ कोई बेमानी ना हो कि मुझे अलग से क्लास दिया जाता है, उसमें कम पढ़ाया जाता है, कम बताया जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो ऑफलाइन पढ़ रहे हैं वही क्लास आपको ऑनलाइन मिल रही है, तो भैया सेम क्वालिटी का चीज़ मिलेगा। जो आप लोग पच्चीस पच्चीस तीस हज़ार देके पढ़ेंगे वो आपको केवल चार सौ निन्यानवे में मिल रहा है, ठीक है ना। तो जुड़ के छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी पढ़ लो, अभी शुरू ही हुआ है, अभी बहुत सारे चैप्टर खत्म नहीं हुए, केवल दो तीन चैप्टर खत्म हुए उसमें के, अभी बाकी बहुत सारे चैप्टर बचे हैं, ठीक है सर। इसका सही आंसर है, तो आइए चलते हैं सही आंसर की ओर, ठीक है। कैमूर पर्वत श्रृंखला जो है, कौन है भैया कैमूर पर्वत श्रृंखला, ठीक है याद रखेंगे। तो कैमूर पर्वत श्रृंखला जो है ये आपका है किसका हिस्सा, चांग बखार देवगढ़ की पहाड़ी का, ठीक है, चांग बखार देवगढ़ की पहाड़ी का। तो पहला तो आप मिला दिए सर, चांग बखार देवगढ़ की पहाड़ी, कौन सा चांग बखार देवगढ़, क्लियर हो गई बातें। अच्छा नहीं नहीं नहीं, चांग बखार देवगढ़ नहीं है, थोड़ी गलती हो गई, रुकिए। कैमूर पर्वत श्रृंखला जो आपको समझाने के चक्कर में ध्यान हट गया था, कैमूर पर्वत श्रृंखला किसका हिस्सा बताइए। तो कैमूर पर्वत श्रृंखला आप पढ़े होंगे कि सर विंध्यन पर्वत श्रेणी, बीच से नर्मदा नदी, फिर आपका सतपुड़ा पर्वत श्रेणी। तो विंध्यन नदी जब फैलता है आगे ना, कौन फैलता है, विंध्यन पर्वत श्रेणी जब फैलता है तो वही क्या बनाती है, वही बना देती है भैया आपकी कैमूर पर्वत श्रेणी का जन्म देती है। तो कैमूर पर्वत श्रृंखला को जन्म देती है विंध्यन पर्वत श्रेणी। देखिए भारत जब ज्योग्राफी आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपका कौन है, विंध्यन, फिर नर्मदा नदी ऐसे करके आगे गिरता है यहाँ पे, है ना। फिर आपका भैया ये ऐसा हो गया, ये पहाड़ी लेती है पहाड़ी, तो विंध्यन पहाड़ी, ये आपका सतपुड़ा पहाड़ी है ना, फिर यहाँ महादेव की पहाड़ी मिलेंगी आपको अलग अलग, और यहाँ से फिर नदियाँ बहेंगी, फिर पहाड़ी फिर नदी। ठीक है, तो इसको और अच्छे से बनाते हैं रुकिए ताकि आप समझ पाए। जब इंडियन ज्योग्राफी जब आप देखेंगे तो यहाँ हो जाएगा भैया कौन की पहाड़ी, विंध्यन की पहाड़ी। और देखिए यहाँ छत्तीसगढ़ हमारा ऐसा करके है, तो इस छत्तीसगढ़ के उत्तरी हिस्सा माने उत्तरी संभाग में ये वाला हिस्सा, इसको आप कैमूर पर्वत श्रृंखला का नाम जानते हो, तो कैमूर किसका हिस्सा हो जाएगा, विंध्यन का हिस्सा हो जाएगा सर, सही बता दिए।
और यहीं से निकलता भैया फिर कौन, नर्मदा नदी निकलती है अमरकंटक से, यहाँ की गिरती है, ठीक है। फिर यहाँ से फिर आपकी पहाड़ी मिलती है जिसका मैकल विस्तारित हिस्सा है, फिर पहाड़ी मिलेगी सतपुड़ा पर्वत श्रेणी जिसका विस्तारित हिस्सा कौन है, मैकल पर्वत श्रेणी, ये होगी सतपुड़ा पर्वत श्रेणी। और इसके नीचे कौन निकलती है, ताप्ती नदी निकलती है, वहां से नहीं, वहां इधर से निकलती है, ताप्ती नदी निकल के यहाँ गिरती है, ठीक। फिर सर आपकी महादेव की पहाड़ियाँ पड़ती हैं। तो भारत ज्योग्राफी से जुड़ा हुआ पूरा कॉन्सेप्ट है, जब पूरा मैप देख के पढ़ेंगे तो ऐसे क्लियर हो जाएगा। अब क्या दिख रहा है सर, कैमूर वाला जो हिस्सा किसका है, विंध्यन का हिस्सा है। कैमूर किसका हिस्सा है, विंध्यन का हिस्सा है, क्लियर। दूसरा रामगढ़ की पहाड़ी जो किसका है, तो रामगढ़ की पहाड़ी देखिए, बोला नहीं ये गया सतपुड़ा और फैलते फैलते ऐसे गया भाई मैकल, मैकल से होते हुए कहाँ चल गया, देखिए मैकल से टूटते के रूप में यहाँ सरगुजा पहुंच गया। क्या हो गया, सरगुजा पहुंच गया। याद रखिए भैया क्या, रामगढ़ की पहाड़ी हिस्सा है सतपुड़ा का, कैमूर पर्वत वाला किसका है, विंध्यन का, ठीक। बिजली मैना पहाड़, जब पहले यही नाम पहली बार सुने होंगे बिजली मैना पहाड़, तो बिजली मैना पहाड़ दोस्तों आपका हिस्सा है चांग बखार देवगढ़ की पहाड़ी का। किसका, बिजली मैना पहाड़, चांग बखार देवगढ़। याद रखेंगे चांग बखार देवगढ़ में कौन है, बिजली मैना। तो बिजली किस पे गिरी, मैना पे गिरी, और कहाँ चली गई बचने के लिए भैया, जान बचाने के लिए देव के पास चली गई है ना, चांग बखार के देव जी के पास चली गई, करके याद रख लीजिएगा। लास्ट होता है सोहागपुर बेसिन। सोहागपुर बेसिन का आंसर बचा पश्चिमी बघेलखंड का हिस्सा है। तो सोहागपुर बेसिन दोस्तों आपके पश्चिमी बघेलखंड बोल रहा छत्तीसगढ़ से बाहर का हिस्सा बाबू ये है ना। यहाँ पे मिलते हैं ये छत्तीसगढ़ जब बनाते हैं हम लोग तो यहाँ पर तो सर पूर्वी बघेलखंड का पठार, पूर्वी बघेलखंड नहीं, जो पूरा बघेलखंड है इसके पश्चिमी हिस्से में कौन है, ये आपका कहाँ गया, सोहागपुर बेसिन है। कौन है, सोहागपुर बेसिन है एमपी की तरफ। क्लियर हो गई बात है। चलिए देखिए कैमूर पर्वत श्रृंखला विंध्याचल, रामगढ़ सतपुड़ा, बिजली मैना पहाड़ चांग बखार, सोहागपुर पश्चिम बघेलखंड। तो आंसर क्या हो रहा है देखिए, हो रहा है वन का बी, टू का ए, थ्री का डी, चार का सी। वन का बी, टू का ए, थ्री का डी, चार का C. Right answer is D is your right answer. तो अगर ऐसे आप नहीं पढ़ रहे हैं तो भैया आपसे गलती होना लाजमी और एग्जाम में आपका नंबर कटना भी लाजमी है। तो अगर छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी पढ़ना है तो आपको बता देते हैं, रुकिए, है ना। हम्म। तो पहले तो टेस्ट सीरीज में सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए, ARJUNA CLASSES digital app आप डाउनलोड कर लीजिए और केवल सात सौ निन्यानवे में ऑनलाइन टेस्ट सीरीज जुड़िए। ऑफलाइन का प्राइस है दो हज़ार, तो चार महीने चल भी रही है टेस्ट ऑफलाइन में, है ना, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी चार महीने चल भी रही है बात, तब इसमें वही है दो हज़ार रुपये फीस है। और ऐसे में ऑनलाइन देखेंगे केवल सात सौ निन्यानवे और इसमें भी आपको buy one get one free online में, और सारे सब्जेक्ट आपके रिवीजन होंगे, विज्ञान, अर्थव्यवस्था, current affair, mega test, C set वगैरह, है ना, अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था, संविधान, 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 इतिहास, इतिहास, भूगोल, भूगोल, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ सब। और ऑनलाइन लेने पर buy one get one free है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। साथ ही अगर छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी आपका वीक है तो मात्र संपूर्ण छत्तीसगढ़ का भूगोल केवल चार सौ निन्यानवे रुपए में, केवल चार सौ निन्यानवे रुपए में। अब ये पढ़ेंगे मुझसे ही, मैं ही उसमें पर जियोग्राफी पढ़ाया हूँ, तो एक चीज़ आपको क्लास में पढ़ेंगे और हम पढ़ाते नहीं समझाते हैं, जैसा कि हमारा टैगलाइन है। तो ये ध्यान रखिए। और दीपावली ऑफर है, तो बाकी जो बड़े बड़े कोर्सेज है उसमें सत्तर परसेंट का ऑफ है, तो आप बड़े कोर्स से जुड़ना है तो उस ऑफर में जुड़ जाओ। इससे जुड़ना है भूगोल वाले से केवल चार सौ निन्यानवे रुपये देखो जुड़ जाओ, और टेस्ट सीरीज से जुड़ जाओ क्योंकि खुद पीएससी के अधिकारी लोग उसको बना रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। यहीं पे आपको दीपावली की बहुत हार्दिक हार्दिक बधाइयाँ, धनतेरस की बधाइयाँ, दीपावली की बधाइयाँ, छठ पूजा की बधाइयाँ। आप सभी बहुत अच्छे से अपने हर्ष उल्लास के साथ त्यौहार मनाएं और उसके बाद जी जान लगा करके पढ़ाई में भिड़ जाए, यही मैं आप सबके लिए प्रार्थना करता हूँ, दुआ करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़, वंदे मातरम। और क्लास को शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा, और कैसा लगा क्वेश्चन और कैसे थे क्वेश्चन के लेवल, इसका भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।